हेलो भाई लोग, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब लोग मज़े में होंगे। तो जो भी लोग भी यार चैनल पे पहली बार आए हो, अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो। और एक और चीज़ है यार, मैं एक गिटहब रेपो है ये मेरी, इसमें इसको मैं कमेंट सेक्शन में दे दूँगा, इसको आप स्टार कर लो, शेयर कर लो। इसमें बेसिकली है क्या ये चीज़ जान लो, कुछ काम की चीज़ है। इसमें बेसिकली यहाँ पे आओगे तो आपको प्रोग्रामिंग बुक्स मिल जाएंगी, मतलब जो भी अच्छी प्रोग्रामिंग बुक्स होती हैं वो यहाँ पे अवेलेबल है, फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो और अपना पढ़ सकते हो। साथ ही साथ आपको सेमेस्टर वाइज जैसे मतलब आपके जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसके लिए आपको क्वांटम्स मिल जाएंगे, नोट्स मिल जाएंगे, ये सब कुछ फ्री है। तो दोस्तों के बीच अपने शेयर करो और स्टार करके रख लो ताकि खो ना जाए, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन के ऊपर आज के, potd करते हैं। देखो क्वेश्चन ये हैशिंग का है और एक मैट्रिक्स का है, ठीक है। हैशिंग बेसिकली होता क्या है कि कुछ हम वैल्यू एक तरीके से स्टोर करते हैं। इसमें बेसिकली क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा अब तक। इसमें एक हमें एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स दी हुई है और इनिशियली मैं मान रहा हूँ सब पूरी उसमें जीरो भरे हुए हैं, ठीक है। और इसमें हमारे पास के क्वेरी दी है, ये जो के is equal to three है, इसे हम क्वेरी बोल सकते हैं, के क्वेरी हैं और हर क्वेरी में दो नंबर दिए हैं, मतलब एक तरीके से हम बोलें कि रो और कॉलम दिए हैं। तो हर क्वेरी में बाई चांस अगर जो टू कॉमा टू दिया है तो दूसरा रो और दूसरे कॉलम को इसमें जितने भी वैल्यूज़ हैं उनको सबको जीरो कर देंगे। तो बेसिकली इसमें आप सोच रहे होगे कि बेसिकली सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको हमें करना जो है time complexity O of K में करना है, ना कि ओ ऑफ एन स्क्वायर में करना है। कि मतलब हर क्वेरी के लिए बार बार हम मैट्रिक्स को ट्रांसफर ट्रेवर्स कर लें वो भी नहीं करना है। और दूसरी बात है हमें स्पेस भी यूज़ ही करनी करना है, एन स्क्वायर का स्पेस हमें नहीं यूज़ करना है। तो इसमें इस क्वेश्चन को जो एक अच्छा क्वेश्चन बनाती हैं वो इसकी है कॉम्प्लेक्सिटीज़, ठीक है, जो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, दूसरी इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है। तो बेसिकली सर देखो ये क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है ये चीज़ समझो, बहुत आसान सा, एक बार क्वेश्चन समझ जाओगे उसके बाद खुद कोड करोगे, किसी को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। मान लो थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स दी हुई है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन में हमें कोई मैट्रिक्स बनाना नहीं है, बिना मैट्रिक्स बनाए क्वेश्चन हो जाएगा, ये भी आप चीज़ समझ जाओगे। बेसिकली देखो इसमें है क्या, पहली क्वेरी है टू कॉमा टू, तो ये जो एक और इसमें चीज़ पढ़ने वाली है, ये जो है वो कि इसमें ये वन इंडेक्स है, मतलब एरे वन इंडेक्स है, मतलब ये हाँ इसमें इंडेक्सिंग वन से स्टार्ट हो रही है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है। अब टू कॉमा टू था तो ये पूरी रो, सॉरी ये रो और वो कॉलम दोनों कट हो जाएंगे। तो इस ऑपरेशन के बाद इस पूरे मैट्रिक्स में जीरो कितने बचे, बचे चार, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होगा, अगली मेरी है टू कॉमा थ्री, तो टू कॉमा थ्री ये वाली वैल्यू हुई, ठीक है। कलर बदल ले रहा हूँ पेन का।
हाँ ये वाली वैल्यू हुई। अब इस केस में क्या करेंगे, देखो रो तो ये ऑलरेडी कैंसिल है, ये वाली रो तो ऑलरेडी कैंसिल है, एक ये रो तो ऑलरेडी कैंसिल, इसे कैंसिल नहीं करना, ये कॉलम नहीं कैंसिल तो इसे कैंसिल कर देंगे। तो इस आइट्रेशन में मेरे पास कितने बचे, अब मेरे पास दो जीरो बचे हैं, ठीक है। अब लास्ट देखते हैं, थ्री कॉमा टू, एक सेकेंड, थ्री ये है, टू ये है, तो हमें इस वाले, ये वाले मतलब वो वैल्यू बननी है। अब ये कॉलम तो ऑलरेडी कैंसिल है, इस रो को कैंसिल कर दो, अब कितनी बचेंगी, वन, तो फोर टू वन, पहली, पहली क्वेरी के बाद फोर, फिर टू, फिर वन, यही हमारा आंसर है, फोर टू वन। अब देखो क्वेश्चन तो समझ में आ गया, अप्रोच क्या है करने की, क्या हमें इसमें matrix बनानी है, क्या हमें बार बार उसे ट्रांसवर्स करना है, ट्रैवर्स करना है, सॉरी, ऐसा यार बिल्कुल नहीं करना है। इसके लिए बेसिकली करेंगे क्या, हैशिंग का कॉन्सेप्ट ज़्यादा कुछ खास होता नहीं है। अभी आप देखोगे तो अगर जो नहीं भी आपको हैशिंग आती है तो इस क्वेश्चन के जरिए आपको हैशिंग आ जाएगी, बेसिकली हैशिंग होती क्या है। अब देखो इसमें करेंगे क्या हम, इसमें जो भी मेरी एन की वैल्यू है, ठीक है, जो भी मतलब एक तरीके से नंबर ऑफ रोज़ है और नंबर ऑफ कॉलम्स है, उसकी matrix नहीं बनाएंगे। एक रो नाम से एक वन डी matrix बना लेंगे, ठीक है, वन डी बनाएंगे, टू डी नहीं बनाएंगे। इसमें बाई चांस थ्री थे तो थ्री कॉलम, थ्री रोज़ को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दूसरा कॉलम matrix बना लेंगे, इसमें भी तीन ही एंट्रीज होंगी क्योंकि स्क्वायर matrix है। ये जीरो रो को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक सेकेंड, ये जीरो रो को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये फर्स्ट रो को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये, अ, सेकंड रो को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे मैं इंडेक्सिंग इसकी मतलब बेसिकली जीरो बोल रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है। वो यार बेसिकली आदत पड़ जाती है क्योंकि हर जगह जीरो बेस इंडेक्स होता है और यहाँ पे वन बेस इंडेक्स है। तो ये, अ, ये पहला कॉलम है, ये दूसरा कॉलम है, ये तीसरा कॉलम है। ये चीज़ समझ आ गई। बस यही हमारा मेन कॉन्सेप्ट है हैशिंग का, कि ये जो दो मेरे पास एरे बनाया हूँ मैं, यही कर रही है वैल्यू को हैश, ठीक है। अब इसके बाद हमें दो चीज़ें और ज़रूरत पड़ेंगी कि रो अभी कितनी ब्लॉक हैं और अभी कितने कॉलम ब्लॉक हैं, ठीक है। इसलिए सबको तो जीरो ही जीरो होगा। अब देखो एक सेकंड, अब देखो बेसिकली हो क्या रहा है। ये matrix है, matrix हम बना कुछ नहीं रहे, matrix बना ही नहीं रहे। एन की वैल्यू मेरे पास थ्री है और एक एक करके क्वेरी लेंगे, लेकिन मैं साइड में matrix बना रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे। ये matrix एक्चुअल में कहीं नहीं बननी है, ये सिर्फ आपके दिमाग में बननी है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। जब आप इसे कोड करोगे तो matrix कहीं दिखेगी नहीं आपको, ठीक है। तो बेसिकली हो गया रहा है, पहले में टू कॉमा टू मतलब टू कॉमा टू को ब्लॉक करना है, हमें इसे ब्लॉक कर देना है पहली बार में।
ब्लू कर लेता हूँ, ठीक है। अब इसे ब्लॉक करना है तो ये बंद हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा। अब इसमें बेसिकली होगा क्या कि शुरू में एक आंसर नाम से मान लो एक वेरिएबल है, आंसर जब एक भी रो और ब्लॉक मतलब सॉरी एक ना कोई रो बंद है ना कोई कॉलम बंद है, तो हमारे पास आंसर क्या होगा, टोटल जितनी वैल्यूज़ हैं वो सारी की सारी हैं, तो टोटल वैल्यूज़ कितनी होती हैं, एन स्क्वायर होती हैं, ठीक है। तो ये इनिशियली नाइन होगा। अब जब मैं पहली रो ब्लॉक कर रहा हूँ तो आप ये चीज़ समझना, आंसर को मैं मॉडिफाई कर रहा हूँ हर स्टेप पे। यार स्पेलिंग गलत हो रही है, आंसर को मॉडिफाई कर रहा हूँ तो उसमें सबसे पहले मैं एन को माइनस कर दूंगा, ठीक है। इनिशियली जब मैं रो को कट कर रहा हूँ, रो पहले रो को हैंडल करते हैं फिर कॉलम को हैंडल करते हैं। जब मैं रो को हैंडल कर रहा हूँ तो सबसे पहले आंसर में से मैंने थ्री माइनस कर दिया, आंसर मेरा नाइन था, उसमें मैंने मान लिया ये तीनों, ये तीनों मेरी जो वैल्यूज़ हैं ये तीनों कट हो गई हैं, तो मैं माइनस एन कर रहा हूँ जो यहाँ पे थ्री हो जाएगा, बात समझो। फिर इसके बाद एक और चीज़ हमें करनी, क्या इतने में ख़त्म है? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे हमें कुछ प्लस भी करना है। क्या प्लस करना है? अगर जो कोई वैल्यू हो सकता है कि मान लो एक दूसरी Matrix बनाया हूँ मैं, इसको zero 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 zero, मान लो ये इस तरीके से ये कॉलम ऑलरेडी कट था, ठीक है, मान लो ये आगे कंडीशन अकर होगी। अब अगर जो मैं इस वाले को कट करना चाह रहा हूँ तो ये इस तरीके से कुछ बन रहा है, ये चीज़ समझो। तो ये वाला जो जीरो है ये तो पहले से कट था, तो ये कट हुआ नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, अब यहाँ पे ये चीज़ खेल में आएंगी, कितनी रो ब्लॉक है और कितने कॉलम ब्लॉक हैं। तो इस केस में जब मैं रो को हैंडल कर रहा हूँ तो कितने कॉलम ब्लॉक हैं, ये चीज़ समझो। ये चीज़ थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो सकती है लेकिन इतनी भी कॉम्प्लेक्स नहीं है। जब मैं इस वाले रो को हैंडल कर रहा हूँ, ठीक है, तो उसमें कितने जीरो ऑलरेडी कट हैं ये मुझे कौन बताएगा, कितने कॉलम मेरे कट हैं। अगर जो मेरा एक कॉलम कट है तो मतलब एक ये वाला जीरो, कोई भी जीरो मेरा ऑलरेडी कटेड है। अगर जो मेरे दो कॉलम कट हैं तो मतलब मेरे दो जीरो इस रो में के ऑलरेडी ऑक्यूपाइड हैं, ठीक है। अगर जो चीज़ समझ नहीं आ रही थोड़ा सा पीछे जाके देखोगे तो समझ में आ जाएगी। तो यहाँ पे हम इसमें कर देंगे sorry column block, column block, बस यही काम करना है। अब इसी को जब रो के लिए हैंडल करेंगे, सॉरी ये रो के लिए तो हैंडल कर ही रहे हैं, जब कॉलम के लिए हैंडल करेंगे तो सिंपल क्या करेंगे, answer minus N plus row block, और इस स्टेप के बाद कॉलम को, इस स्टेप के बाद कॉलम को प्लस प्लस कर देंगे, मतलब कॉलम ब्लॉक को, और इसके बाद रो ब्लॉक को प्लस प्लस कर देंगे, क्योंकि इस स्टेप के बाद एक नई रो ब्लॉक हो गई, एक नया कॉलम ब्लॉक हो गया। और अभी मैंने टू कॉमा टू वाली वैल्यू को हैंडल किया है, तो मेरी सेकेंड रो ब्लॉक हो चुकी, तो ये मैंने हैश कर दिया। सेकेंड कॉलम है ब्लॉक हो चुका है, तो ये मैं हैश कर दिया हूँ। ये चीज़ समझो, ये जो मैं जीरो को वन कर रहा हूँ यही चीज़ एक्चुअल में हैश है, यही हमें बाद में बताएगी कि कौन सी रो हमारी ब्लॉक है, कौन सी रो ब्लॉक नहीं है, ठीक है।
तो अब इसमें देखो तीन, जब मैं किसी भी वैल्यू को हैंडल करने जा रहा हूँ तो उसमें बेसिकली चार कंडीशन बनेंगी। या तो ना उसकी रो कट है, ना उसका कॉलम कट है। ये चार कंडीशन समझो, इस चार कंडीशन के ऊपर पूरा खेल बसा हुआ है। Zero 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 zero, ठीक है। जब मैं कोई वैल्यू को कट करने जा रहा हूँ, बाई चांस इसे कट करने जा रहा हूँ, कलर बदल लेता हूँ। जब मैं इसे कट करने जा रहा हूँ तो पहली कंडीशन है ना ये रो ब्लॉक है ना ये कॉलम ब्लॉक है, तो एक कंडीशन हो गई ना रो ब्लॉक है ना कॉलम ब्लॉक है। अब दूसरी कंडीशन हो सकता है दूसरी क्वेरी में भी उसने बोल दिया कि इसी टू कॉमा टू को ही कट करो, ठीक है। तो इस कंडीशन में है कि रो भी ब्लॉक है कॉलम भी ब्लॉक है। फिर तीसरी कंडीशन मेरी क्या बननी है कि मान लो उसने बोल दिया ये कट करो, तो इस केस में मेरी रो ब्लॉक है कॉलम ब्लॉक नहीं है, ठीक है। और चौथी कंडीशन मेरी क्या है, मान लो उसने बोला इसे कट करो, तो इस केस में मेरा कॉलम ब्लॉक है और रो ओपन है। तो चार बेसिक सी कंडीशन है, इसमें जो भी हमें काम करना है वो इन तीनों कंडीशन में काम करना है। बाकी एक सेकंड, बाकी इस वाले में तो हम मुझे कुछ करना ही नहीं है। जब दोनों आ, मतलब जब कॉलम भी ब्लॉक है और रो भी पहले से ब्लॉक है तो हमें कुछ अंतर लाना ही नहीं है। तो क्वेश्चन आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। कोड यार मैं पूरा कमेंट के साथ यहाँ पे लिख रखा हूँ, साथ में डिबगिंग के लिए मतलब एक तरीके से सी आउट वाले स्टेटमेंट भी लिख रखा हूँ ताकि आपको एक्चुअल में समझ में आ जाए कि यार एक्चुअल में कोड लिखते कैसे हैं। देखो हर कोई कोड लिखता है तो उसमें बीच में उसको एरर आती है, सब कुछ होता है, तो उसके लिए हम कैसे करते हैं पूरा पूरा अगर जो मैं इरेज करके मतलब कोड दे दूंगा वहाँ पे मैं तो परफेक्ट दिख जाऊँगा, लेकिन आपको चीज़ें समझ नहीं आएंगी इतनी और आपको ऐसा लगेगा कि यार कुछ जादू जैसा हो रहा है। तो वैसा कुछ नहीं होता है कोडिंग में, हर इंसान से वैसी गलतियाँ होती हैं, कोई उसे दिखा देता है ताकि आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आए कि अगर जो आपसे गलती हो रही है तो नॉर्मल बात है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, कोई उन्हें हाइड कर देता है। तो यार अभी तक जो लोग भी वीडियो में कंटिन्यू हो, अभी के भी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो। और, और सबसे बड़ी चीज़ यार इस रेपो को जितना शेयर कर सकते हो शेयर करो, और अगर जो आपको लगता है कुछ कंटेंट आपके पास है जो यहाँ पे डालने लायक है, आप शेयर कर सकते हो मेरे को इंस्टाग्राम पे, मेरे rapid coders dot in नाम से है उसी पे, और मैं उस चीज़ को यहीं पे डाल दूंगा ताकि दूसरों की हेल्प हो सके। ये देखो सारा मतलब जो भी कोड है वो सबमिट हो चुका है। कोड मैं कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, साथ में गिटहब रेपो का लिंक भी code section sorry comment section में दे दूंगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।